हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर में फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं SUNITI आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सभी जो हैं ऐसे माहौल में जो कोविड का माहौल चल रहा है, सब अपने घरों में तंदुरुस्त होंगे और अपनी पढ़ाई अच्छे से कर रहे होंगे। दोस्तों, हिंदी मिरर पर हमने आज से आपका ये जीके की श्रृंखला शुरू की है और इसमें सभी क्वेश्चंस हमने जो हैं एक्सपेक्टेड एमसीक्यू लिए हैं आपके, और ये टॉप मोस्ट आपके एमसीक्यू हैं जो आपकी जो कोई भी कॉम्पिटिटिव आपका एग्ज़ाम होगा उसमें आपके काम आएंगे। तो ये जीके के जो हमने आज आपका शुरू किया है, जिसमें आज हमने आपका टॉपिक लिया है वो लिया है हमने भारत की विविध जानकारी। दोस्तों, इसमें हमने ये सौ प्रश्नों की श्रृंखला ली है जो आपकी भारत विविध जानकारी से संबंधित है। लेकिन इसमें आज जो ये पहली वीडियो है इसमें हमने आपको पचास प्रश्न दिए हैं और सारे ही जितने भी पचास प्रश्न हैं वो सारे सिलेक्टेड प्रश्न हैं। दोस्तों, जिन पर टिक किया गया है प्रश्नों पर वो प्रश्न तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके, उन्हें आप अच्छे से देखना। चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों, शुरू करने से पहले मेरा आपसे अनुरोध है, जो चैनल पर आज नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर दें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें, जिससे सभी बच्चों को जीके की सही जानकारी प्राप्त हो सके। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। उत्तर से दक्षिण तक भारत की लंबाई है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर, तीन हज़ार दो सौ उन्नीस किलोमीटर, दो हज़ार पाँच सौ किलोमीटर या फिर दो हज़ार पाँच सौ नौ किलोमीटर। तो आपको इसमें बताना है कि जो उत्तर से दक्षिण तक भारत की लंबाई है वो कितनी है। तो दोस्तों, इसमें आपका जो पहला उत्तर है ये इतनी है तीन हज़ार दो सौ चौदह किलोमीटर। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है। मैंने आपको बताया था कि जिन पर टिक है वो थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आपके, ठीक है, तो इनको आप देख लेना अच्छे से। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में स्थान है दूसरा, तीसरा, चौथा, सातवां। तो ये तो मुझे लगता है सभी बच्चों को पता होगा और ये सबका सही भी गया होगा, सातवां स्थान है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। मसालों का सर्वाधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, केरल में या फिर पश्चिमी बंगाल में? तो दोस्तों बताइए, मसालों का जो उत्पादन होता है वह किस राज्य में सबसे अधिक होता है? तो यह होता है केरल में, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारत में जहाज निर्माण का मुख्य केंद्र है मुंबई, चेन्नई या फिर विशाखापट्टनम या फिर गोवा। तो इसमें आपको बताना है कि जो जहाज का निर्माण होता है उसका मुख्य केंद्र कौन सा है। तो आपका चौथे का उत्तर है सी, विशाखापट्टनम। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर पाँच आपका, केंद्र शासित प्रदेश पांडिचेरी का एक भाग कराईकल है, इसकी भौगोलिक स्थिति है। केंद्र शासित जो प्रदेश है पांडिचेरी, इसका एक भाग कराईकल है, इसकी भौगोलिक स्थिति है तमिलनाडु में, केरल में, आंध्र प्रदेश में या फिर उड़ीसा में। तो आपका इसका उत्तर होगा तमिलनाडु में। दोस्तों, कम टाइम में ज़्यादा प्रश्न कराने हैं तो थोड़ा आप जल्दी से इनके टिक करिए और अपने आंसर जो है सही से लगाइए और जो आपका सही नहीं जा रहा है उसको नोट डाउन करिए, जिससे आपको आने वाले टाइम के लिए भी वो प्रश्न याद रहे। भारत का अट्ठाईसवां राज्य है गोवा, छत्तीसगढ़, उत्तरांचल या फिर झारखंड। तो इसमें आपको बताना है भारत का जो अट्ठाईसवां राज्य बना था वह कौन सा था, तो आपको बताना है, तो ये था आपका झारखंड। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। न्हावा शेवा बंदरगाह अवस्थित है, यानी कि उपस्थित है, तो गोवा में, मुंबई में या फिर विशाखापट्टनम में या फिर तिरुवनंतपुरम में। तो बताइए दोस्तों, जो ये आपका न्हावा शेवा बंदरगाह है ये कहाँ अवस्थित है? तो सातवें का आपका उत्तर होगा बी, मुंबई में। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। हिमाचल प्रदेश को भारत के हिमाचल प्रदेश को भारत के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ 21 जनवरी 1971, 25 जनवरी 1971, 21 जून 1971 या 25 जून 1971। ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा होगा। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका होगा बी, 25 जनवरी 1971 को हिमाचल जो प्रदेश है उसके भारत के संपूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त हुआ था। चलिए अगला प्रश्न है, खासी और गारो दो प्रमुख भाषाएँ हैं, मेघालय की है, नागालैंड की है या फिर सिक्किम की है या फिर मणिपुर की है। तो आपको ये बताना है ये जो दो भाषाएँ हैं खासी और गारो ये कहाँ की हैं, तो बताइए दोस्तों, तो ये मेघालय की है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। दादा व दादरा व नागरा हवेली के मुख्यालय हैं कावारती में, सिलवासा में, पणजी में या टाटा नगर में। तो आपको बताना है दादरा व नागर हवेली के मुख्यालय कहाँ है। तो दादरा व नागरा हवेली के मुख्यालय मुझे लगता है सभी का सही गया होगा सिलवासा में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर ग्यारह आपका, भारत के निम्न में से किस राज्य की स्थलीय सीमा एक ओर चीन से दूसरी ओर पाकिस्तान से मिलती है? जो भारत है हमारा, तो उसकी जो उस राज्य की सीमा है किस स्थलीय सीमा एक ओर चीन से तथा दूसरी ओर पाकिस्तान से मिलती है? जम्मू कश्मीर की या फिर पंजाब की या फिर उत्तर प्रदेश की या फिर हिमाचल प्रदेश की। तो बताइए दोस्तों, तो आपका ग्यारहवें का उत्तर होगा ए, जो जम्मू कश्मीर है उसकी सीमा एक ओर चीन से मिलती है और दूसरी ओर पाकिस्तान से। ठीक है, चलिए तभी यहाँ पर इतने ये परेशानियाँ भी हमें सामना करना पड़ता है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। स्वतंत्र भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था, इसमें आपको बताना है। तो बताइए दोस्तों, लॉर्ड माउंटबेटन, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल या फिर राजा सी सी राजगोपालचारी। तो स्वतंत्र जो हमारा जब भारत स्वतंत्र हो गया था तो उनके पहले गवर्नर जनरल कौन थे, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट आपका। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल, सी वो राजगोपालचारी। तो बताइए, तो इसमें आपका उत्तर होगा श्री सी राजगोपालचारी। तो इसको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका, केंद्र शासित क्षेत्र अंडमान निकोबार के कुल द्वीपों की संख्या है।
सत्रह, पाँच सौ से अधिक, उन्नीस या फिर तीन। तो आपको केंद्र शासित जो क्षेत्र हैं आपके अंडमान निकोबार के, उनके कुल द्वीपों की संख्या बतानी है। तो इसमें थर्टीन का आपका उत्तर होगा सी, उन्नीस। ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, हालाँकि इसमें टिक नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे लगता है ये प्रश्न आपने देखा भी पहली बार होगा, तो ये प्रश्न आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। सिक्किम की प्रमुख भाषाएँ हैं नागामी व पहाड़ी, भोटिया व तिब्बती, खासी व लेप्चा, लेप्चा व भोटिया। तो आप बताइए कि सिक्किम की प्रमुख जो भाषाएँ हैं, हमें यहाँ पर भाषाओं के बारे में बताना है दोस्तों। तो आपको चौदह का आपका होगा डी। ये भाषाओं के देखिए दो क्वेश्चंस आ गए और आपने शायद पहले क्वेश्चंस नहीं देखे होंगे। ये मैं विविध जानकारी जो भारत की है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आई हूँ। सौ क्वेश्चन हैं इसमें, पचास आज हैं आपकी ये श्रृंखला और पचास की कल आपको मिलेगी, तो आप इनको ज़रूर देखना और आपको ये पसंद भी आ रहे होंगे क्वेश्चन। चलिए अगले पे चलते हैं। दादरा व नागर हवेली को पुर्तगाली शासन से मुक्ति मिली 1961 में, 1960 में, 1950 में या फिर उन्नीस सौ चौवन में। तो यहाँ पर हमें बताना है जो दादर व नागर हवेली है उसको पुर्तगाल जो शासन था उससे मुक्ति कब मिली थी। तो पंद्रहवें का आपका उत्तर होगा उन्नीस सौ चौवन में। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत के राष्ट्रीय ध्वज के बीच में श्वेत पट्टी में जो नीला चक्र है वह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह शीर्ष स्तंभ से गृहीत है, उसमें आड़े हैं। आड़े का मतलब जो उसमें वो पट्टियाँ हैं, तो उसके बारे में पूछ रहे हैं यहाँ पर। तो बताइए दोस्तों, अब जैसे अब इस तरह का ये आ गया है वर्ड आड़े हैं, तो हम नहीं पता चलता है कि आड़े क्या हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि वो जो उसमें पट्टी होती है उसके बारे में पूछा गया है। तो अशोक महान सारनाथ से स्थापित सिंह यहाँ पर बता भी गए भारत के राष्ट्रीय ध्वज के बीच में श्वेत पट्टी में जो नीला चक्र है उसमें वो जो लाइनें हैं वो उसके बारे में, ठीक है। तो आपको बताना है बीस, बाईस, चौबीस या फिर छब्बीस। ये बहुत आसान क्वेश्चन है और मुझे लगता है ये सभी बच्चों को पता भी होगा कि इसमें चौबीस आड़े हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत का राज्य चिन्ह अशोक महान द्वारा सारनाथ में स्थापित सिंह जो है लिया गया है, इस राज्य चिन्ह के मूल स्तंभ में सिंह हैं। ये भी क्वेश्चन बहुत आसान है और ये मुझे लगता है सभी बच्चों को पता भी होगा कि उसमें सिंह कितने हैं। कभी-कभी हम जो है तीन बता देते हैं, लेकिन तीन जो है वो गलत है, तो उसमें चार सिंह हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत के राष्ट्रीय गान के जो गाने का निर्धारित समय है, तो ये भी सभी को पता होगा, पचास सेकंड, बावन सेकंड, चौवन सेकंड या छप्पन सेकंड। तो आपका रिवीजन अच्छे से हो रहा होगा। जिन बच्चों को आंसर पता है तो उनका रिवीजन भी हो जाता है। कभी-कभी ऐसा हमारे साथ पता है क्या होता है कि हमें क्वेश्चंस पता रहते हैं, लेकिन जब हम रिवाइज नहीं करते हैं, रिवीजन नहीं करते हैं चीज़ों का, चाहे हमें कितने ही अच्छे से आती हो तब भी हम भूल जाते हैं। क्योंकि हम एक एजुकेशनल से जुड़े हुए हैं तो हमारा भी यही अनुभव है कि हम तो एक अध्यापक हैं, तब भी हम लोगों को रिवाइंड करते रहना पड़ता है चीज़ों को, तो आप लोग भी करते रहिए। अगर आप भूल चुके हैं तो इसका आंसर है बावन सेकंड, पता है तो बहुत अच्छी बात है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम गाया गया था। सभी गाते हैं राष्ट्रीय गान, जो बच्चे स्कूलों में होते हैं तभी सभी गाते हैं और हर जगह ही गाया जाता है। छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त पे तो ये सभी जगह गाया जाता है। सत्ताईस दिसंबर 1911 को, एक जनवरी 1912 को, चौदह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को या पंद्रह अगस्त 1950 को। तो बताइए, तो आपका ए होगा सत्ताईस दिसंबर उन्नीस सौ ग्यारह को राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम गाया गया था। चलिए ठीक है, अगले प्रश्न पे चलते हैं। राष्ट्रीय गान के मूल रूप में पद हैं दो, तीन, चार, पाँच, हम सभी गाते हैं, सभी को पता है, लेकिन उसमें पद कितने हैं शायद किसी ने ध्यान नहीं दिया हो, लेकिन उसमें पद हैं पाँच। ठीक है, अब आगे से आपको पता रहेगा कि जो हम राष्ट्रीय गान गाते हैं उसमें मूल पद जो है वो पाँच हैं। अगला प्रश्न है, मूल राष्ट्रीय गान के पद गाने हेतु मान्य है प्रथम पद, द्वितीय पद, तृतीय पद या सभी पद। तो मूल राष्ट्रीय गान के पद में गाने हेतु मान्य है, तो जो मूल है, जो असली है, उसमें कितने गाने पद हेतु मान्य है, तो उसमें सिर्फ प्रथम पद है। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता हैं गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर, माखनलाल चतुर्वेदी, मैथिली शरण गुप्त जी या फिर बंकिम चंद्र चटर्जी। तो इसमें बताना है दोस्तों कि भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम, यहाँ पर आपके राष्ट्रगान के नहीं, वंदे मातरम के गीत के बारे में पूछा गया है। ठीक है, कंफ्यूज मत हो जाइए। तो बाईस का आपका उत्तर होगा डी, बंकिम चंद्र चटर्जी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत का राष्ट्रीय गीत सर्वप्रथम गाया गया, वहाँ पर राष्ट्रगान के बारे में पूछा था, लेकिन यहाँ पर किसके बारे में पूछा है? राष्ट्रीय गीत के बारे में। और राष्ट्रीय गीत के बारे में आपको ऊपर बता दिया गया है कि वो किसने लिखा था, ये किस, कौन उसके रचनाकार थे। उन्नीस अठारह सौ नब्बे में, अठारह सौ बानवे में, अठारह सौ चौरानवे में या फिर अठारह सौ छियानवे में। तेईस का आपका होगा डी, अठारह सौ छियानवे में। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। भारत, भारतीय संविधान सभा द्वारा स्वीकृत राष्ट्रीय पंचांग के सरकारी उद्देश्य हैं भारत का राजपत्र, आकाशवाणी के समाचार प्रसारण, भारत सरकार द्वारा जारी विज्ञप्तियां या फिर उक्त सभी। तो जो भारतीय संविधान सभा द्वारा स्वीकृत राष्ट्रीय पंचांग है उसके सरकारी उद्देश्य हमें इसमें बताने हैं, तो वो क्या है? उक्त सभी, यानी कि भारत का राजपत्र भी, आकाशवाणी के समाचार प्रसारण भी और भारत सरकार द्वारा जारी विज्ञप्तियां भी इनके सरकारी उद्देश्य थे। भारत का राष्ट्रीय पशु है चीता, तेंदुआ, बाघ, गाय। तो इसमें बताना है क्या है, तो ये तो सभी को पता ही होगा। कोई कोई प्रश्न बहुत आसान आ जाता, ऐसा आपका एग्जाम में भी होता है, कोई प्रश्न आपका बहुत इजी लगता है आपको, और बहुत से प्रश्न ऐसे होते हैं कि लगता है ये तो हमने कभी पढ़े ही नहीं, जब आपके एग्ज़ाम में प्रश्न आते हैं। तो इसी तरह से इस वाली श्रृंखला में बहुत से प्रश्न बहुत ईजी हैं, आपको लगेगा कितने आसान प्रश्न हैं, लेकिन बहुत से इसमें टिपिकल प्रश्न भी हैं जिनके प्रश्न अभी आप नहीं दे पाए होंगे ऊपर। तो भारत का राष्ट्रीय पशु आपको पता ही है कौन सा है, तो ये तो सभी ने लगा लिया होगा। तो क्या है? बाघ है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत का राष्ट्रीय पक्षी है उल्लू, मोर, कबूतर, तोता, तो इसमें बताना है आपको कौन सा राष्ट्रीय पक्षी है, कौन सा है? मोर। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नवंबर 2000 में गठित राज्यों की गठन तिथियां हैं। ये जो है राज्य गठन हुए थे नवंबर 2000 में, ठीक है। तो इसमें से हमें देखना है कि इसमें कौन सा आपका सही है, ठीक है। चलिए देखते हैं। उत्तरांचल एक नवंबर, झारखंड नौ नवंबर, छत्तीसगढ़ पंद्रह नवंबर। ये मतलब आपके जो है क्रम संख्या है, तो इसमें कौन सा सही है? छत्तीसगढ़ नौ नवंबर, उत्तरांचल पंद्रह नवंबर, झारखंड एक नवंबर, या फिर छत्तीसगढ़ एक नवंबर, उत्तरांचल नौ नवंबर, या झारखंड पंद्रह नवंबर, या फिर झारखंड नौ नवंबर, उत्तरांचल एक नवंबर। एक मिनट, इसको थोड़ा ऊपर करते हैं। छत्तीसगढ़ पंद्रह नवंबर। तो आपको बताना है दोस्तों कौन सा है इसमें कि राज्यों की जो इसमें आपका क्रम संख्या है इसमें कौन सा सही है। तो सत्ताईस का आपका होगा सी, पहले से ही ये उत्तर भी लगा हुआ है, ठीक है। तो ये छत्तीसगढ़ एक नवंबर, उत्तरांचल नौ नवंबर, झारखंड पंद्रह नवंबर। तो दोस्तों यहाँ पर डेट तो मेंशन है, लेकिन यहाँ पर सन मेंशन नहीं है। अगर आपको इनके सन के बारे में पता है तो ये आपका सरप्राइज़ होगा क्वेश्चन कि आप जो है इसका बताएंगे कि ये कौन से सन में जो है गठित हुए थे, ठीक है। डेट तो यहाँ पर है, लेकिन सन आपको बताना है। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे बड़ा राज्य है मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान और बिहार। यहाँ पर भी हल्का सा ही आपको टिक नज़र आ ही रहा है, तो ये भी उत्तर सभी का सही चला जाएगा, राजस्थान। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा राज्य है झारखंड, उत्तरांचल, गोवा, त्रिपुरा। तो क्षेत्रफल की दृष्टि से देश का सबसे छोटा राज्य, हमने ऊपर जाना था सबसे बड़ा राज्य, और यहाँ पर हमें जानना है सबसे छोटा राज्य, तो वो कौन सा है? गोवा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्षेत्रफल की दृष्टि से देश के तीन सबसे बड़े राज्यों का उचित क्रम है, तो यहाँ पर जो है हमें उचित क्रम देखना है सबसे बड़े राज्य, ठीक है, सबसे पहले सबसे बड़ा, फिर छोटा, फिर उससे छोटा, ठीक है। तो बताइए कौन सा होगा इसका उत्तर। तो सबसे बड़ा तो अभी सभी को पता चल गया था कि राजस्थान है, तो ये तो आपने एकदम से सही लगा ही लिया होगा क्योंकि राजस्थान सबसे बड़ा है, और राजस्थान या ना यहाँ पर है, ना यहाँ पर है, ना पर है, तो फिर ए ही इसका आंसर सही होगा। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। जनसंख्या की दृष्टि से तथा क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व में भारत का स्थान है। पहले तो हमने जाना था कि विश्व में कौन सा स्थान है, लेकिन हमने क्षेत्रफल की दृष्टि से जाना था, लेकिन जनसंख्या की दृष्टि से नहीं जाना था। अब देखिए सातवां यहाँ पर भी, यहाँ पर भी है, लेकिन अब हमें जानना है कि क्षेत्रफल, सॉरी जनसंख्या की दृष्टि से हमें जानना है, तो इकतीस का आपका कौन सा आंसर होगा? सी, यानी कि जनसंख्या की दृष्टि से दूसरा, ठीक है। हिमालय के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? हिमालय पर्वत में अधिकांश नवीन चट्टानें, हिमालय का उत्थान प्लियोसीन तथा प्लीस्टोसीन काल में हुआ। हिमालय का वर्तमान स्वरूप हिमानी तथा प्रवाहित जल द्वारा निर्मित हुआ, या फिर हिमालय पर्वत में अधिकांश आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं। तो आपको बताना है इसमें, ठीक है। बताइए इसका उत्तर आपका क्या होगा थर्टी टू का। तो थर्टी टू का आपका उत्तर होगा डी, हिमालय पर्वत में अधिकांश आग्नेय चट्टानें पाई जाती हैं। अगला प्रश्न है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? ये क्वेश्चन आता ही आता है, ठीक है। गंडक, कोसी, काली, तीस्ता। और मुझे लग रहा है कि ये बच्चे जो आज पेपर देते रहते हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते रहते हैं, तो उनको तो इसका आंसर पता ही होगा कोसी को, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन सभी बच्चे मोस्टली पढ़ते ही हैं ये वाला। भारतीय मौसम मानचित्र ने नहीं दर्शाता है मेघाच्छादन, समदाब रेखाएं, वायु की दिशा, समताप रेखाएं। तो बताइए क्या नहीं दर्शाता है? थर्टी फोर का आपका क्या आंसर है? डी, समताप रेखाएं नहीं दर्शाता है। अगला प्रश्न है, गुजरात का अधिकांश भाग आच्छादित है, किससे आच्छादित है? काली मिट्टी से, लैटेराइट मिट्टी से, लाल मिट्टी से, मरुस्थलीय मिट्टी से। तो आपको बताना है तो किससे आच्छादित है? तो फिर थर्टी फाइव का आपका होगा काली मिट्टी से। गुजरात में क्या पाया जाता है अधिकतर? काली मिट्टी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। कुद्रेमुख लौह खनिज परियोजना निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? कर्नाटक, झारखंड, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश। तो बताइए कि जो कुद्रेमुख कुद्रेमुख लौह खनिज है उसकी परियोजना किस राज्य में स्थित है? तो थर्टी सिक्स का आपका उत्तर होगा ए, कर्नाटक। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्थान पेट्रो रसायन से संबंधित है? पेट्रो रसायन से कोरबा, नेपानगर, कोयली, नासिक। तो बताइए थर्टी सेवन का, तो थर्टी सेवन का आपका उत्तर होगा कोयली से। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित दर्रा है थालघाट, पालघाट, भोरघाट, गौरम घाट। तो ये क्वेश्चन भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको पता होगा कि नीलगिरी और अन्नामलाई जो पढ़ाई पहाड़ियों के बीच जो दर्रा है उसका नाम क्या है? उसका नाम है पालघाट। तो चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में कुकी जाति मुख्यतः निवास करती है? बताइए दोस्तों, कुकी जो जाति है वो कहाँ निवास करती है? मणिपुर में, अरुणाचल प्रदेश में, नागालैंड में या फिर तमिलनाडु में? तो जो कुकी जनजाति है वह कहाँ निवास करती है? ये करती है नागालैंड में। दोस्तों मैंने जो प्रश्न लिए हैं वो सभी अच्छे प्रश्न हैं, लेकिन फिर भी जीके एक संसार है, उसमें कहीं से भी कुछ भी आ सकता है, ठीक है। तो आप इनकी भी तैयारी करिए और भी तैयारी किए, जो आपके पास बुक्स होती हैं उनको भी पढ़िए। जीके का क्वेश्चन का कहीं से कोई सिलेबस नहीं होता, कुछ नहीं होता, कहीं से कुछ भी वो लोग पूछ सकते हैं। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देखिए और जो है इनकी रोज़ मतलब आप अगर पढ़ते भी नहीं, अगर आप वीडियो भी चार पांच वीडियो भी आप देखते हैं दिन में को, तो आपकी तैयारी अच्छे से हो जाती है। कहीं ना कहीं वो आपके दिमाग में जो है रिमाइंड होता रहता है, अच्छा इसका ये है, इसका ये है, तो वो आपको जो है पता चलता रहता है कि ये इसका आंसर है, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। संपूर्ण विश्व की जनसंख्या में भारत की भागीदारी है चौदह प्रतिशत, सोलह प्रतिशत, अट्ठारह प्रतिशत, बीस प्रतिशत। तो बताइए दोस्तों इसका उत्तर क्या होगा? तो ये है आपकी बीस प्रतिशत, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? बंदरगाह जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कहाँ स्थित है? मुंबई, कोलकाता, चेन्नई या फिर कांडला। तो बताइए दोस्तों फोर्टी वन का आपका होगा ए, मुंबई में। चलिए अगला प्रश्न है, भारत में सूती वस्त्र का सर्वाधिक निर्यात निम्न से किस बंदरगाह से होता है? मुंबई, कोलकाता, कांडला या फिर चेन्नई से। तो भारत में जो सूती वस्त्र का सर्वाधिक निर्यात होता है वह होता है मुंबई से। दोस्तों इसमें कुछ इस तरह के प्रश्न हैं आपके कि आप उनको ज़रूर अच्छे से देखें। निम्नांकित में से तापीय शक्ति केंद्रों से संबंधित है रावत भाटा, मथानिया, तालचर, इंदौर, सूरतगढ़, रामगढ़ या फिर कलपक्कम या फिर नरोरा, कलपक्कम के नरोरा से, ठीक है। तापीय शक्ति केंद्रों से संबंधित है। बताइए दोस्तों, तो फोर्टी थ्री का आपका होगा बी, तालचर, इंदौर। चलिए अगले प्रश्न में चलते हैं। भारत में ज्वार शक्ति उत्पादन में अग्रणी तटीय क्षेत्र है। केरल तट, खंबात की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, उत्तरी सरकार तट। तो भारत में ज्वार शक्ति उत्पादन में अग्रणी है, यानी कि सबसे आगे कौन है ये बताना है। तो फोर्टी फोर का आपका यही होगा खंबात की खाड़ी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। निम्नांकित में से कौन एक युग्म सुमिलित नहीं है? तीन है पर एक नहीं है। कौन क्या केरल, टोडा तमिलनाडु, आओ नागालैंड या फिर थारू उत्तर प्रदेश। तो बताइए कौन सा इसमें युग्म सुमेलित नहीं है? तो फोर्टी फाइव का आपका होगा ए, बाकी सब सुमेलित हैं। रुद्रप्रयाग निम्नलिखित में से किन नदियों के संगम पर स्थित है? तो आपको रुद्रप्रयाग के बारे में बताना है। रुद्रप्रयाग में कल परसों ये थोड़ा आपने देखी भी होंगी वीडियोज़ की, बादल फटा था तो वहाँ के बारे में, वहाँ पर नदियों का संगम बताना है। यार ये मोस्टली सभी ने देखा होगा, हमने भी देखा है, बड़ा अच्छा व्यू लगता है इन दोनों नदियों का वहाँ पर संगम जब देखने को मिलता है। तो फोर्टी सिक्स का आपका उत्तर होगा ए, अलकनंदा और भागीरथी। दोनों एक उधर से आती है, एक इधर से आती है, दोनों का वहाँ पर संगम होता है। और वहाँ पर संगम होने के बाद किस नदी का निर्माण होता है, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताएँ कि किस नदी का निर्माण होता है इन दोनों के मिलने से, ठीक है। निम्नांकित में से किस राज्य में समुद्र तटीय लंबाई सर्वाधिक है? केरल, तमिलनाडु, उड़ीसा या फिर आंध्र प्रदेश। तो इसमें आपको बताना है कौन से में है राज्य में समुद्र तटीय लंबाई सर्वाधिक है। फोर्टी सेवन का आपका उत्तर होगा डी, आंध्र प्रदेश में, ठीक है। अगला प्रश्न है, किस राज्य में झूम खेती सर्वाधिक क्षेत्रफल में की जाती है?
तो उड़ीसा में, झारखंड में, नागालैंड में या फिर पौंडीचेरी में, ये तो आपको पता चल गया है फोर्टी एट का आपका सी, ठीक है, नागालैंड में। आपने सोचा होगा डी है, लेकिन फोर्टी एट का आपका सी है। झूम खेती सर्वाधिक क्षेत्र में की जाती है कहाँ? नागालैंड में। अगला प्रश्न है, भारत में मैंग्रोव वनस्पति का सर्वाधिक विस्तार किस राज्य में है? गोवा में, पश्चिमी बंगाल में, आंध्र प्रदेश में या फिर उड़ीसा में? तो भारत में जो मैंग्रोव वनस्पति है उसका सर्वाधिक विस्तार कौन से क्षेत्र में है? फोर्टी नाइन में आपको बताना है। तो फोर्टी नाइन का आपका बी है, पश्चिमी बंगाल। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से राजस्थान का सर्वाधिक मरुस्थलीय जिला कौन सा है? उदयपुर, अजमेर, बाड़मेर या फिर बांसवाड़ा। तो इसमें बताना है आपको सर्वाधिक मरुस्थलीय जिला कौन सा है। तो पचास का आपका उत्तर होगा सी, ठीक है, बाड़मेर। इसको टिक कर देते हैं, बाड़मेर। कहाँ? राजस्थान का सर्वाधिक मरुस्थलीय जिला, ठीक है। तो आपके ये प्रश्न हो चुके हैं पचास। ये देखिए पचास प्रश्न मैंने आपको पूरे कराए हैं, कोई एक आधा कम नहीं है इसमें। और इनमें से कुछ जो है आप निकाल सकते हो जो आपको बहुत ही पसंद आए हो प्रश्न और आपने अभी तक वो नहीं पढ़े हो तो उनको नोट डाउन ज़रूर करें। और जो इसमें से नहीं आपको आते हैं उनको नोट डाउन करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको, लेकिन जो नहीं आते हैं मेरा अनुभव कहता है उनको आपको नोट डाउन करने चाहिए, क्योंकि जीके क्या है कि जब जितना आप पढ़ते जाएंगे उतना आपका ज्ञान बढ़ता जाएगा। और जीके का कोई सिलेबस नहीं होता, कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन आ जाता है। तो हमारी कोशिश रहती है कि आपको हम अच्छे से अच्छे क्वेश्चन दें जो आपके एग्ज़ाम में आए, क्योंकि हमारे अनुभव के अनुसार ही हम आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कराते हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें, जिससे जीके की तैयारी सभी स्टूडेंट की अच्छे से हो जाए।